आज तक इस समय उत्तरी इस्रेल के रोश निक्रा और बीच के उस इलाके से रिपोर्ट कर रहा है जहांसे यह मेरे पीछे एक एक मिलिट्री की चेक पॉयंट है और इसके उस पार केवल मिलिट्री का इलाका है और वहाँ से लिबनन की सीमा महस्त dov से 2.5 किलो मिटर रह जाती ह यही से अब military operation लगातार चल रहे हैं लिबनन में उत्तक्षडी लिबनान में इसरेल की सेना के और जैसे आप मेरे पीछे देख भी सकते हैं सेना की बक्तरबंद गाडियां इंधन ले जा रही गाडियां इंफंट्री को ले जाने वाली गाडियां लगातार इस highway पर है और यह highway सब्सक्राइब के लिए पूरी तरह से बंद है अभी से थोड़े पहले है आपर एक जवर्दस्ट रोके अटक्षबला की तरफ से इस खेत्र से थोड़ा ऊपर पहाडों में वा था मेरे साथ श्लॉमी हैशकल भी मौजूद है Mr.Hashkal, tell me about the rocket attack that has just taken place in that area, please come to the site sir, what happened? 5 minutes ago, two kilometers from here, it was a siren alarm and the Hezbollah rocket, the bomb there, nobody can go from this point anymore, we would like to see the view from there but we cannot do it हमारी कोशिश यह थी कि हम आपको इसके पीछे जहां पर बहुत सी बखतरबंद गाडिया, बहुत से मरकावा टैंक, बहुत से इंधन से के साथ टैंक और इंफेंट्री की गाडिया वहां मौजूद है, वहीं से इस्रेयल की सेना आगे बढ़ भी रही है, उस जगा तक ले जब हमारा भी अभी आइकाट चेकिया था तो उन्होंने बिल्कुल कहाप अपना बुलिप्रूफ जाकेट पहन लीजे, हल्मेट अपने साथ रखे क्योंकि किसी भी समय अगर रोके अटाक होता है, तो सबसे पास के बांब शेल्टर में जाहिए, और सबसे पास के बांब तो यहां पर अभी कोई बांब शेल्टर नहीं है, वैसे अगर आप इस आलाके को देखे तो यह बेहत खुबसूरत इलाका है, उत्री इस्रेयल का एतिहासिक शहर हाइफा और आको यहां से जादा दूर नहीं है, हाइफा के बारे में सब जानते भी है कि प्रथम विश्व युद से भारत का हाइफा के साथ एक बहुत एतिहासिक संबंद रहा है, जो हाइफा में कैवलरी चार्ज भारतिय सेना ने किया था, उसमें ब्रिडिश इंडिनामी का हिस्सा थी भारतिय सेना और ओटमन इंपायर को हराने में बहुत महतुपूर भूमेका रही थी और इस में जाने की आवशक्ता है या मध्य के अलाके में जाने की आवशक्ता है क्योंकि उत्री इसरेल इस समय यहां रहना खत्रे से खाली नहीं, गौरफ सावंत उत्री इसरेल आज तक